अंग्रेजी के वो तीन अक्षर जब दो लोग प्यार में होते हैं तो एक दूसरे को बोलते हैं तो ये बड़ा ही खूबसूरत लगता है, लेकिन अंग्रेजी का यही तीन अक्षर जब किसी पर थोपा जाए ज़बरदस्ती तो नासूर लगता है। और इन्हीं तीन अक्षरों को जब छेड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो ये बड़ा ही भद्दा लगता है। यानी कि iloveyou जब आप प्यार में बोलते हैं तो iloveyou बहुत ही खूबसूरत लगता है, लेकिन आप iloveyou का इस्तेमाल जब किसी को छेड़ने के लिए करते हैं तो इस शब्द के मायने ही बदल जाते हैं और ये शब्द खूबसूरत की जगह भद्दा लगने लगता है। अब आप सोच रहे होंगे कि iloveyou पर इतना ज्ञान क्यों दे रही हूँ मैं। दरअसल iloveyou पर इतना ज्ञान इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। दरअसल ये वीडियो दो है लेकिन बनाया गया एक ही इंसान के द्वारा है, इसीलिए एक वीडियो से इसे संबोधित मैंने किया है। दरअसल दो वीडियो हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं और दोनों वीडियो एक ही इंसान से जुड़ा हुआ है। ये वीडियो मेरठ का बताया जा रहा है और यहाँ कुछ बच्चे अपनी महिला teacher को जबरन iloveyou बोल रहे हैं, जिसमें महिला teacher जो है वो काफ़ी आपत्ति भी जता रही है, अपने चेहरे को वीडियो में ढकने की कोशिश कर रही है, लेकिन फिर भी बच्चे हंसी ठिठोली कर रहे हैं और महिला teacher को ज़बरदस्ती मोलेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। आइए पहले आपको वो वीडियो दिखाते हैं जिसमें महिला teacher अपने चेहरे को ढक रही है जब बच्चे iloveyou बोल रहे हैं।
I love मेरी जान।
बस चल। आए है मेरी बहनों।
I love you meri Jaanam.
ये ये यही तो है मुस्कान का आशिक है।
मैम देखो मैम। हाय।
अब इसी से जुड़ा एक और वीडियो दिखाते हैं जहां पर स्कूल के कंपाउंड में बच्चे बैठकर महिला को छेड़ने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि अपनी ही teacher को छेड़ने की कोशिश कर रहे हैं और महिला teacher इस घटना को इग्नोर करती हुई आगे बढ़ रही हैं।
जी iloveyou ma'am ji, iloveyou मेरी जान। ओए ओ मैम, ओ मैम देख तो, मैम देख लो। ओए।
बताया जा रहा है कि ये मामला किठौर थाना क्षेत्र का है और जिस कॉलेज में ये घटना घटी है वो कॉलेज inayatpur डॉक्टर राम मनोहर स्मारक इंटर कॉलेज की है। इंटर कॉलेज में ट्वेल्थ के बच्चों को महिला teacher पढ़ाती हैं और अपनी ही महिला teacher के साथ बच्चे इस तरह की भद्दी हरकत कर रहे हैं। जब वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो ये बात महिला तक भी पहुंची कि उनका जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बच्चों ने जिस तरह से उनके साथ छेड़खानी की और जिस तरह से उन्हें iloveyou बोलकर उनके साथ अभद्र भाषा का भी इस्तेमाल किया, वो वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा है। इस चीज़ से परेशान होकर महिला ने किठौर थाना में कंप्लेन लिखाई। महिला ने कंप्लेन में ये लिखाया कि तीन छात्र हैं ट्वेल्थ क्लास के और एक छात्रा है, जो इन तीनों छात्रों का साथ देती है। और ये सभी मिलकर मुझे परेशान करने की कोशिश करते हैं, मेरे ऊपर गंदे गंदे कमेंट्स करते हैं, मुझे I love you तक बोलते हैं और मैं लगातार इन लोगों को मना करने की भी कोशिश करती रही हूँ। यहाँ तक कि मैंने कई बार आपत्ति जताई है, मैंने कई दफ़ा इनके इन शब्दों को इग्नोर भी किया है, लेकिन बच्चे सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। आपको बता दें कि ये जितने भी स्टूडेंट हैं ये सब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के हैं। हमारी संस्कृति में गुरु को देवता का दर्जा दिया जाता है और अगर आप देवताओं के साथ ऐसा अभद्र मजाक करेंगे तो आपके साथ क्या होगा आपको शायद अंदाजा भी नहीं है। इसीलिए पुलिस ने कंप्लेन को दर्ज किया है और फिलहाल इन सभी स्टूडेंट से पूछताछ चल रही है। पुलिस ने चारों के ऊपर मुकदमा दर्ज कर लिया है और सभी से पूछताछ कर रही है पुलिस कि आखिर महिला के साथ ऐसी छेड़खानी क्यों की जा रही है। वहीं महिला teacher का कहना है कि इस घटना से वो डिप्रेशन में जा चुकी हैं और उनकी ज़िंदगी पूरी तरह से उथल-पुथल हो गई है। बच्चों ने इस तरह से महिला को प्रताड़ित करने का काम किया है, उन्हें छेड़ने का काम किया है कि अब महिला teacher डिप्रेशन में भी जा चुकी हैं। सोचिए कि आपको लगता है कि आप किसी के साथ छोटा मजाक कर रहे हैं, हो सकता है वो मजाक उसके लिए बहुत बड़ा हो और आप जहां पढ़ रहे हैं वहां आप अपनी teacher को अगर इस तरह से छेड़ रहे हैं तो आप क्या सीख रहे हैं, फिर आप पढ़ने ही क्यों जा रहे हैं। इस खबर में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। साथ ही हमारे चैनल News Bake को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।